Hello students, I am Gurvinder Kaur, welcome to abhipedia। और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, हमारा ये लेक्चर नंबर है 6 for the SSC CGL। Okay students, और I hope आप सब बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर रहे होंगे फॉर the SSC CGL के लिए। और सीजीएल जो एग्ज़ाम है वो बहुत ही इवन हम उसको इजी भी बोल सकते हैं और डिफ़िकल्ट भी। इजी मैं इसलिए बोल रही हूँ because you know अगर आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है, आपने कंसिस्टेंटली उसको प्रिपेयर किया, हर टॉपिक को बहुत अच्छे से देखा है जो भी आपके सिलेबस में मेंशन है, ठीक है, फिर वो एग्ज़ाम ईजी है। और अगर आपने अनप्लान्ड तरीके से, बिना स्ट्रेटजी के, बिना गाइडेंस के कुछ भी पढ़ के और एग्जाम में बैठ गए हो, तो फिर वो एग्जाम आपके लिए डिफिकल्ट होने वाला है, डेफिनेटली वो डिफिकल्ट होगा आपके लिए। सो I hope कि आप सब बहुत ही वेल प्लानिंग के साथ अपनी SSC CGL की प्रिपरेशन कर रहे होगे। ओके स्टूडेंट्स, ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम आज का लेक्चर। आज का जो हमारा SSC CGL का जो लेक्चर है उसका जो टॉपिक रहने वाला है that is the nutrition. But उससे पहले स्टूडेंट्स हम कुछ चीज़ देखेंगे यहाँ पे, ठीक है, abhipedia के बारे में कोई चीज कुछ देखते हैं हम लोग पहले, ठीक है। ओके, सी here students, अगर आपको SSC CGL का कोर्स ज्वाइन करना है, Micro course ज्वाइन करना है स्टूडेंट्स, Micro course का मतलब होता है स्टूडेंट्स कि आप जो है, आप जो आपकी प्रिपरेशन है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथली होने वाली है, ठीक है। किस तरीके से, सी here, देखिए चूज एग्जाम पे आप जाओगे abhipedia की साइट खोलने के बाद, एंड आफ्टर that आप क्या करोगे, यहाँ पे SSC CGL exam, मान लो आपने SSC CGL के लिए प्रिपेयर करना है, एमटीएस के लिए प्रिपेयर करना है, सीपीओ के लिए प्रिपेयर करना है, एसएससी सी CHSL के लिए प्रिपेयर करना है, सीजीएल के लिए करना है, तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे एंड आफ्टर that आप क्या करोगे, यहाँ पे सी here student, यहाँ पे आप माइक्रोवर्स कोर्सेज को आप चूज कर सकते हो, ठीक है। माइक्रोवर्स कोर्सेज को आपने चूज किया यहाँ पे, ठीक है। फिर क्या करो आप, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करो और फिर उस पर कॉल करो या फिर व्हाट्सएप करो, ठीक है। जैसे ही स्टूडेंट्स आप व्हाट्सएप करोगे, कॉल करोगे, उसी टाइम पे आपको इमीडिएटली वहाँ से रिस्पॉन्स आएगा, ठीक है। एंड आफ्टर that क्या कर सकते हो आप, जैसे यहाँ पे देखो सीजीएल के लिए आपको जनरल स्टडी प्रिपेयर करनी है, करंट अफेयर्स प्रिपेयर करनी है, आप इस पर क्लिक करो, ठीक है। क्लिक करने के बाद स्टूडेंट्स देखो यहाँ पे, देखो जैसे कि 20 Micro Courses हैं, ठीक है, वन बंडल अब ऑफर है यहाँ पे, ठीक है। आर्ट एंड कल्चर प्रिपेयर करनी है, आप आर्ट एंड कल्चर पे जाओ, यहाँ पे देखो आर्ट एंड कल्चर में आपको मल्टीपल चॉइसेस क्वेश्चन मिलेंगे 145, डेली करंट अफेयर्स मिलेंगे 202, ठीक है। ऑल अपडेट्स है, फ्री है ड्यूरिंग सब्सक्रिप्शन पीरियड।
Get a mentor to clear the doubts, ठीक है, ये सब कुछ आपका यहाँ पे आपको मिलेगा, ठीक है। बैक टू मेन पेज, यहाँ ये जो वैलिडिटी है ये 28 जुलाई तक की थी, ठीक है। ओके, अब देखते हैं हम आगे कोर्सेज को। यहाँ पे देखो बहुत सारे कोर्सेज है, आप वापस से यहाँ पे माइक्रोवर्स को चूज करके एंड आफ्टर दैट क्या कर सकते हो आप, कुछ भी स्टूडेंट आपको यहाँ पे करना है, कंप्यूटर जीके करनी है, आप यहाँ पे क्लिक कीजिए, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड करना है, लॉजिकल रीजनिंग करनी है, आपको इस पे क्लिक कीजिए। इसमें आपको सिलोलिज्म करना है, अकेला सिलोलिज्म ही प्रिपेयर करना है, तो आप क्या कर सकते हो, ये देखो सिलोलिज्म जो है आप इसको लेक्चर वन, ये देखो यहाँ पे वन आवर नाइन मिनट का प्लस क्ला, क्लास पीडीएफ डॉक्यूमेंट सब कुछ यहाँ पे लगा हुआ है, lecture three, web note, multiple choice questions, सब कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या है आपका, आप इसको ज्वाइन करके बहुत अच्छे से आप पढ़ सकते हो, ठीक है। लेक्चर्स पढ़े हैं, पीडीएफ पढ़ी है, एमसीक्यू प्रैक्टिस पढ़ी है, आपकी प्रिपरेशन की जो जर्नी है वो इतनी स्मूथ हो जाएगी कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप कब ऑफिसर बन गए, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इस तरीके से आप abhipedia की साइट पे जाके माइक्रोवर्स के कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपका कोई इंडिविजुअल बेस्ड टॉपिक है, आप बस उस पर क्लिक कीजिए और उसको प्रिपेयर कीजिए। करना जैसे मैंने आपको बताया, आप रजिस्टर करो अपना नंबर एंड आफ्टर दैट आप कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम आज का अपना लेक्चर, ठीक है। ओके, तो वापस से आते हैं हम अपने Nutrition पे। सी here student, Nutrition क्या चीज़ है, पहले तो आप ये समझो कि व्हाट इज Nutrition, ठीक है। तो Nutrition, Nutrition क्या चीज़ है? Nutrition का मतलब है कि एक कोई ऐसी चीज़ जिसे बॉडी जब जिससे बॉडी को क्या मिले, एनर्जी मिले, ठीक है। कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है स्टूडेंट्स, उसको क्या चाहिए, उसको चाहिए Nutrition, ठीक है। वेट फॉर सेकेंड, हाँ जी, तो स्टार्ट करते हैं हम हमारी फर्स्ट स्लाइड से। फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखेंगे Nutrition, Nutrition है क्या चीज़, ठीक है। और फिर हम देखेंगे यहाँ पे पी वाई क्यू, फिर पी वाई क्यू की हम देखेंगे यहाँ पे डिटेल, ठीक है। डिटेल इन द सेंस कि वो देखेंगे कि वो ऑप्शन हमने क्यों चूज किया, ठीक है। ओके, तो let's start our first topic. Okay, तो देखो द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया, यहाँ पे जो मैंने फर्स्ट लाइन लिखी है उसको समझो। To decide whether something is living or, or is movement, all living things move without the help of any external help. Some movements easily visible like the movement of body parts. ठीक है, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है स्टूडेंट्स, वो अलाइव है, ये बात हमें कहाँ से पता चलती है, उसकी मूवमेंट से पता चलती है। एक्सेप्ट प्लांट की हम यहाँ पे बात नहीं कर रहे हैं, या फिर उसके किसी भी बॉडी पार्ट की मूवमेंट से हम पता कर सकते हैं।
सबसे पहले हमें ये समझने की जरूरत है स्टूडेंट्स की Life Process होता क्या है, ठीक है। ये वैसे तो हम पहले भी समझ चुके हैं जब हमने प्रीवियस ईयर लेक्चर्स किए थे, जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम किया, ठीक है, तो वहाँ पे हमने समझा था, बट फिर भी यहाँ पे हम दोबारा से इस चीज़ को देखते हैं। See here students, Life Process का मतलब होता है are the basic processes in living organisms which are necessary for maintaining their life. The basic life processes are nutrition, respiration, transportation and excretion. It means life process का मतलब क्या है, वो ऐसी बेसिक प्रोसेस, एक ऐसी बेसिक प्रोसेस जो नेसेसरी है हमारी हमारी लाइफ को मेंटेन करने के लिए, ठीक है, हमारी लाइफ को मेंटेन करने के लिए। जैसे कि हमें हर रोज क्या चाहिए, Nutrition चाहिए, हम फूड लेते हैं, ठीक है, उसके बाद हम क्या करते हैं, हम रेस्पिरेशन करते हैं क्योंकि एनर्जी चाहिए उस फूड को एटीपी में कन्वर्ट करने के लिए। और फिर हम क्या करते हैं, हमारी बॉडी के अंदर से वेस्ट भी क्या होता है, बाहर आता है, ठीक है, और हम ट्रांसपोर्टेशन भी होता है हमारी बॉडी के अंदर, जो भी हम फूड लेते हैं, जैसे हमने डाइजेशन ऑफ फूड में पढ़ा था, जब स्मॉल इंटेस्टाइन फूड को एब्जॉर्ब कर लेते हैं उसके बाद वो फूड जो है वो हमारी बॉडी की हर एक cell तक क्या है पहुँच जाता है। हर एक cell तक हमारी बॉडी में जितने भी हमारे सेल्स हैं, ह्यूमन बॉडी के अंदर मोर देन 50 ट्रिलियन सेल्स होते हैं स्टूडेंट्स, हर एक cell तक हमारा जो फूड है वो पहुँचता है वाया ट्रांसपोर्टेशन। और ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प कौन करता है, हमारा ब्लड, ठीक है। तो एक एक करके हम यहाँ पे पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ते हैं Nutrition को। What is nutrition? Is the process of taking food by an organism and it is the utilization by the body for life process. सबसे पहली बात, Life Process में हमारी बॉडी को अगर हमें मेंटेन करना है तो हमें क्या चाहिए, Nutrition चाहिए, ठीक है, जिससे हमारी बॉडी क्या कर सके, एनर्जी जनरेट कर सके। सेकेंड है रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन जो है is the process by which food is burnt into the cell in the cell of the body with the help of oxygen to release energy. See here students, अकेला खाना खा लेने से हमें एनर्जी नहीं मिलती है स्टूडेंट। जब वो फूड हमारी cell तक पहुँचता है, जैसे ये हमारी बॉडी का cell है, ये हम पहले भी समझ चुके हैं व्हाट इज cell, ठीक है, तो फर्स्ट लेक्चर में हमने cell ही पढ़ा था। तो ये जो cell है, जब इसके पास फूड पहुँचता है, उस फूड को बर्न करने के लिए, उस फूड को बर्न करने के लिए हमें क्या चाहिए होती है, ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल चाहिए होता है। उसके बाद ही जो ये जो फूड है हमारा, ये ब्रेक होगा किसके अंदर, एनर्जी के अंदर। इसको स्टूडेंट हम बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं, जहाँ पे ग्लूकोज जो है वो पायरुवेट में यू नो टूटता है, वो चीज़ हम बहुत ही डिटेल में पढ़ेंगे, बट अभी नहीं, ठीक है। आने वाले लेक्चर्स में मैं आपको बहुत डिटेल में पढ़ाऊँगी कि प्लांट के अंदर एनर्जी कैसे बनती है और हमारी बॉडी के अंदर हमारी cell जो है वो किस तरीके से एनर्जी को यूटिलाइज करती है, ठीक है। अभी फिलहाल यहाँ पे आप बस थोड़ा सा बेसिक समझो। आफ्टर दैट बात करते हैं हम ट्रांसपोर्टेशन की। Transportation is the process by which food, oxygen, water, waste products are carried from one part of the body to the other. ठीक है, तो ट्रांसपोर्टेशन का मतलब क्या है यहाँ पे, जहाँ पे फूड, ऑक्सीजन, वाटर, वेस्ट, हर चीज हमारी बॉडी के अंदर क्या होती है, ट्रांसपोर्ट होती है from one organ to another organ. अब जैसे किडनी है, किडनी तक वेस्ट जो है हमारी बॉडी के अंदर जितना भी टॉक्सिक जनरेट होता है वो किडनी तक लेके आने का काम कौन करता है, हमारी बॉडी में जो प्रेजेंट है ब्लड। ब्लड जो है वो हमारी अगर ब्रेन के अंदर टॉक्सिक बन रहा है वहाँ से लेकर आएगा कहाँ तक, हमारी किडनी के अंदर। और वाया किडनी क्या होगा, वो यूरेथ्रा के, के थ्रू पास होते हुए यूरिन की फॉर्म में वो हमारी बॉडी से बाहर हो जाएगा। ठीक है, समझ गए आप। उसी तरीके से हमारा लीवर, लीवर भी क्या करता है, हमारी बॉडी को डीटॉक्सीफाई करता है। और डीटॉक्सीफाई कैसे करते हैं, सबसे पहले वहाँ पे जो ब्लड है वही हर क्या करेगा, ट्रांसपोर्ट करेगा उस टॉक्सिक को कहाँ तक, हमारे लीवर तक। ठीक है, जैसे लार्ज इंटेस्टाइन में ही क्या आता है हमारा सॉलिड, जो अनडाइजेस्टेड फूड होता है वो लास्ट में कहाँ पे आ जाता है, लार्ज इंटेस्टाइन। ठीक है, तो ट्रांसपोर्टेशन होना बहुत इंपॉर्टेंट। ये हम अलग से देखेंगे कि ट्रांसपोर्टेशन में कौन-कौन हेल्प करता है। ठीक है, ये हम हर चीज देखें। फिर देखेंगे excretion is the process by which waste products and removed from the body. हमारी बॉडी के अंदर कोई वेस्ट बन रहा है, ठीक है, कुछ भी जनरेट होता है, वो हमारी बॉडी से बाहर निकलना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर वो हमारी बॉडी से बाहर नहीं जाएगा, ठीक है, तो वो हमारी बॉडी में क्या क्रिएट हो जाएगा, एक पॉइजन क्रिएट हो जाएगा। You know ना, अपने घर में हम अपने घर में कचरा नहीं रखते हैं, सुबह सुबह हम गार्बेज को क्या करते हैं, बाहर थ्रो करते हैं ना, राइट, वाई, सो दैट हमारा घर साफ रहे। ठीक है, तो उसी तरीके से हमारी बॉडी भी क्या करती है, अपने आप को क्लीन करती है टाइम टू टाइम। ठीक है, ओके, सो लेट्स स्टार्ट, अपना, अपना फर्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं, that is the nutrition. That is the nutrition. See here, nutrition क्या चीज है? Nutrition is the process of taking food by an organism and its utilization by the body to build the body for growth, to repair the damaged part of the body and for nutrition का मेन काम ही ये है कि हमारी बॉडी के अंदर जो भी टूट फूट होती है, ब्रेक डाउन होता है, हमारी बॉडी को मेंटेन करने के लिए, उसको हेल्दी रखने के लिए, हर एक ऑर्गेनिज्म, हर एक ऑर्गन को यू नो फंक्शन करने के लिए जो भी उसको एनर्जी चाहिए, उसकी जो यू नो रिक्वायरमेंट है वो कौन पूरी करता है, हमारा Nutrition प्रोवाइड करता है। जितना अच्छा हमारा Nutrition होगा उतना ही अच्छा हमारी बॉडी वर्क करेगी। स्टूडेंट, सिंपल है बिल्कुल।
Life on earth depends on carbon based molecules and most of the food are carbon based. आप देखो जितना भी हम फूड खाते हैं, जितना भी फूड खाते हैं उसके अंदर ज्यादातर जो अमाउंट होता है वो किसका होता है, कार्बोहाइड्रेट्स का होता है, राइट। प्लांट बेस्ड फूड हम खाते हैं, राइट, तो उसके अंदर ज्यादातर क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। कार्बोहाइड्रेट्स मतलब कार्बन मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। लाइफ हमारी हमारी अर्थ के ऊपर लाइफ एग्जिस्ट नहीं कर सकती विदाउट कार्बन, ठीक है। क्यों नहीं कर सकती? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब करता है हमारा plant for the generation of energy और फॉर मेकिंग द फूड, ठीक है, यू नो दैट। और ऑक्सीजन क्या करता है, रिलीज करता है, और उस कार्बन को वो स्टोर करता है अपने हर एक पार्ट के अंदर, ठीक है, चाहे फिर वो लीफ हो गया, फ्रूट हो गया, वेजिटेबल्स हो गया। तो इसके, इससे हमें क्या पता चलता है कि हमारी बॉडी के अंदर हम सबसे ज़्यादा कंज्यूम क्या कर रहे हैं, कार्बोहाइड्रेट्स कर रहे हैं, ठीक है। Also carbon based molecules, the outside raw material using by used by living organisms are food, water and air. Outside जो हमारा रॉ मटेरियल है जो हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म यूज करता है, that is the food, water and air. Air के थ्रू हम ब्रीद करते हैं, वाटर हमें एक फ्लूइड प्रोवाइड करता है और फूड जो हम खाते हैं। मोड्स, अच्छा अब हम पढ़ते हैं यहाँ पे मोड्स कि मोड्स ऑफ Nutrition क्या चीज़ है। देखो स्टूडेंट, Nutrition जो है ना, हर एक ऑर्गेनिज्म Nutrition लेने का एक अलग तरीका है। जैसे जो प्लांट है वो Nutrition किस तरीके से लेता है, वाया रूट्स और वाया लीव्स, और हम by taking food through the mouth, ठीक है। तो हर एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गया, ह्यूमन बॉडी होगी, बर्ड्स हो गए, मैमल्स हो गए, प्लांट हो गए, हर किसी का मोड ऑफ Nutrition जो है वो डिफरेंट डिफरेंट है, जिसके ऊपर N numbers of question set होते हैं, ठीक है। पहले आप टॉपिक समझो और फिर हम करेंगे इसके एमसीक्यू, ठीक है, ठीक है। Okay student, please do comment students कि आपको ये सेशंस कैसे लग रहे हैं, ठीक है। जो भी हमारी वीडियोस जा रही हैं, जितनी भी मेरी टीम है जो इतनी ज़्यादा यू नो हार्ड वर्क कर रही है you know for your success. हाँ, नो डाउट आपकी सक्सेस जो है वो आपके हाथ में है, क्रेडिट सबसे ज़्यादा आपको ही मिलने, मिलेगा इसका, बट फिर भी जो टीचर है वो आपकी बहुत हद तक हेल्प कर सकते हैं यू नो आपकी प्लानिंग के अंदर, आपकी गाइडेंस के अंदर, आपकी मेंटरशिप के लिए, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, तो स्टार्ट करते हैं हम। पहला है ऑटोट्रॉफिक Nutrition. ऑटो वर्ड है यहाँ पे, ऑटो, ऑटो मोड, हम गाड़ी को ऑटो मोड पे लगाते हैं ना, इसका मतलब क्या होता है, अपने आप फंक्शन करना। इसका मतलब यहाँ पे जो Nutrition है वो अपने आप क्या हो रहा है, अपने आप हम Nutrition को बना रहे हैं। Is the nutrition in which organisms prepare their own food from simple inorganic substances like carbon dioxide, water in the presence of sunlight and chloro.
पूरे अर्थ के ऊपर जो प्लांट्स हैं उन्हीं को नेचर ने पावर दी है कि वो अपना फूड जो है ना वो खुद से बना सकते हैं। हम अपना फूड खुद से बना पकाते हैं स्टूडेंट, उसको कुक करते हैं, बनाते नहीं है। हम कभी प्लांट को बनाते हैं? नहीं, प्लांट खुद ही बनाते हैं, हम सिर्फ उसको यूज करते हैं, राइट। कोई भी चीज़ है, कोई भी एक्स वाई जेड जो भी आप खा रहे हो, आप उसको बना नहीं रहे हो, आप सिर्फ उसको प्रोसेस कर रहे हो, ठीक है, अपने टेस्ट के हिसाब से, राइट, यस और नो? यस। तो ऑटोट्रॉफिक जो फूड है वो कौन बनाता है? हमारे ग्रीन प्लांट्स और बैक्टीरिया, ठीक है स्टूडेंट्स। देखो कार्बन डाइऑक्साइड जो है प्लांट के अंदर जब हम फोटोसिंथेसिस पढ़ेंगे तब आप वहां पे समझोगे कि जो हमारे लीव्स होते हैं उनमें क्या प्रेजेंट होता है, क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है। जब सनलाइट इसके ऊपर पड़ती है तो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर मिलके क्या जनरेट करते हैं, ग्लूकोज जनरेट करते हैं, ग्लूकोज का मॉलिक्यूल जनरेट करते हैं C six H twelve O six. हालांकि हम इसको बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। प्लस ऑक्सीजन क्या होती है, रिलीज हो जाती है किसके अंदर, एयर के अंदर, ठीक है स्टूडेंट्स। अच्छा ये कैसा होता है ये हम बाद में समझेंगे इसको अच्छे से, ठीक है। तो ये जो है ये या तो कुछ टाइप के बैक्टीरिया या फिर कुछ टाइप हमारे ग्रीन जो प्लांट्स हैं उन्हीं के अंदर ये कैपेबिलिटी है कि वो अपना फूड जो है वो खुद से प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट हम बात करते हैं हेटेरोट्रॉफिक्स की। हेटेरोट्रॉफिक्स, हेट्रो वर्ड ही समझो यहाँ पे स्टूडेंट, हेट्रो, हेट्रो का मतलब खुद से प्रिपेयर नहीं कर सकते। Is the nutrition in which organisms get their food directly और इनडायरेक्टली फ्रॉम प्लांट्स। जैसे कि ऑल एनिमल्स, फंजाई, ठीक है, कॉमा है यहाँ पे, फंजाई एंड सम बैक्टीरिया, ये क्या करते हैं, ऑर्गेनिज्म जो है वो डिपेंड करते हैं फूड डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फ्रॉम द प्लांट्स, ठीक है। जैसे हम हैं, हम भी क्या करते हैं, प्लांट्स के बेस्ड पे या फिर एनिमल के बेस पे हम क्या करते हैं, अपने फूड को की जो भी रिक्वायरमेंट है, Nutrition की रिक्वायरमेंट है, उसको हम क्या करते हैं, फुलफिल करते हैं। समझ में आया स्टूडेंट्स? ओके, ठीक है, let's move further. Okay, types of hetero heterotrophic nutrition. जो हमारा हेटेरोट्रॉफिक है ना उसको भी हम क्या कर सकते हैं, फर्दर डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। किस किस में, पहला देखो saprophytic, parasitic and holozoic nutrition. New heterotrophic जो है ना स्टूडेंट, उसको हम आगे फर्दर थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू द मोड। पहला है सेप्रोफाइटिक, याद रखना है स्टूडेंट्स, दूसरा है पैरासिटिक एंड तीसरा holozoic nutrition. Let's see, first देखिए सेप्रोफाइटिक। सेप्रोफाइटिक का मतलब होता है is the nutrition in which organisms get their food from dead and decaying organism. अगर कोई ऑर्गेनिज्म अपना फूड जो है वो डेड और डिकेइंग ऑर्गेनिज्म से ले रहा है, मतलब जो चीज मर चुका है या जो कोई मान लो कोई डेड एनिमल है, कोई डेड ऑर्गेनिज्म है, अगर वो अपना फूड उससे कंज्यूम कर रहा है, यू नो उसके ऊपर उससे Nutrition को एब्जॉर्ब करके अगर वो अपना Nutrition ले रहा है, फूड ले रहा है, तो उसको हम क्या बोलेंगे? Saprophytic nutrition type. They break down the food material outside their body and then absorb it. ठीक है, वो फूड को पहले ही बाहर ही तोड़ लेते हैं और फिर उसको एब्जॉर्ब करते हैं। जैसे कि एग्जांपल मशरूम, मशरूम आपने देखी होगी इस तरीके से व्हाइट कलर की ग्रो करती है, किसके ऊपर? डेड और डिकेइंग मैटर के ऊपर। बहुत बार आपने देखा होगा कि बाहर गार्बेज पड़ा है या कोई मान लो बहुत सारी you know plant की लीव्स पड़ी हुई हैं बाहर, तो उसके ऊपर क्या ग्रो कर जाती है, जैसे उसके अंदर ह्यूमिडिटी या कोई you know या फिर क्या हो ऑर्गेनिक टाइप का कोई मैटर हो, उसके ऊपर मशरूम ग्रो करती है वाइट वाइट कलर की। ठीक है, आप सबने देखी होगी। ब्रेड मोल्ड, आप बाहर रख दो ब्रेड को, ठीक है, थोड़े दिन बाद क्या होगा, उसके ऊपर मोल्ड ग्रो कर जाती है। यीस्ट, सम बैक्टीरिया, ये जो है ये सब के सब क्या करते हैं, डेड ऑर्गेनिजम्स के ऊपर क्या कर सकते हैं, ये ग्रो कर सकते हैं। या डिकेइंग मैटर, डिकेइंग का मतलब होता है कि जो डिके हो रहा है मैटर, जैसे आप ब्रेड को बाहर रख दो, थोड़े टाइम बाद क्या होगा, ब्रेड गलनी सड़नी शुरू हो जाती है और उसके ऊपर ग्रे कलर की वो मोल्ड ग्रो कर जाती है। ठीक है, वाई? क्योंकि जो मोल्ड है वो अपना जो Nutrition है वो क्या कर सकती है, उस डिकेइंग मैटर से एब्जॉर्ब कर सकती है। वो बाहर ही क्या करेगी, फूड पार्टिकल्स को तोड़ेगी और Nutrition को एब्जॉर्ब कर लेगी डायरेक्टली वहीं से। ठीक है स्टूडेंट्स, ओके, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट मूव करते हैं पैरासिटिक Nutrition पे। What is parasitic nutrition? ठीक है, पैरासाइटिक मूवी भी है। ठीक है, in is nutrition in which organisms get their food from living organisms host without killing them. ठीक है, उनको मारता नहीं है। ठीक है, कभी कभी हम किसी ह्यूमन बीइंग के लिए भी बोल रहे थे कि यार ये तो पैरासाइट है, मेरे साथ ही चिपका रहता है, है ना, ऐसा बोलते हैं हम। ठीक है, आई एम जस्ट किडिंग। ठीक है, तो क्या है, is the nutrition in which organisms get food their living organisms without killing them. उनको मारता नहीं है वो, ठीक है, वहीं से वो क्या करेगा, Nutrition डायरेक्टली लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी से सक करता रहता है। ठीक है, जैसे कि कस्कटा, ऑर्चिड, स्टिक्स, लाइस, देखा ना आपने बहुत बार एनिमल्स जा रहे होते हैं रास्ते में, तो उनके वो छोटे छोटे उनके ऊपर टिक्स जो हैं, छोटी छोटी क्या होती है टिक्स जो है वहां पे उसके ऊपर उनके स्किन के ऊपर चिपकी होती है, जो क्या करती है एनिमल से एनिमल की जो एनिमल्स की जो स्किन के नीचे जो वेन्स होती हैं ब्लड की, वहां से वो ब्लड को डायरेक्टली एब्जॉर्ब करती रहती है। और ब्लड से ज़्यादा तो Nutrition कहीं पे भी नहीं हो सकता हमारी बॉडी के अंदर, क्योंकि सबसे जो फूड है वो कहाँ पे डिजॉल्व होता है हम अल्टीमेट हमारे ब्लड के अंदर। तो ब्लड जो है उसके अंदर सबसे ज़्यादा Nutrition होता है और वो डायरेक्टली क्या करती है, ब्लड को ही सोख लेती है अंदर से, ब्लड को ही सक कर लेता है वो पैरासाइट। ठीक है, बट वो ऑर्गेनिज्म को किल नहीं करता है। जैसे हाँ, जैसे क्या होता है बहुत बार, जैसे आपने देखा होगा जंगल में शिकार करते हैं, है ना, एनिमल्स बहुत ज़्यादा शिकार करते हैं, यहाँ पे वो शिकार नहीं कर रहा है, वो अपने होस्ट को डायरेक्टली उसके साथ चिपक के वहां से फूड को एब्जॉर्ब कर रहा है। ठीक है, ठीक है।
Ticks, lice, leeches, round worm, tape worm, plasmodium, ठीक है। कई बार पेट के कीड़े तो आपने जरूर सुना होगा, छोटे बच्चों के पड़ जाते हैं, ठीक है। पेट के कीड़े इन द सेंस कि बॉडी के अंदर क्या करता है, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ग्रो कर जाते हैं या किसी टाइप का कोई पैरासाइट ग्रो कर जाता है जो डायरेक्टली क्या करता है, Nutrition ले लेता है, बॉडी का जितना भी Nutrition बना होता है उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे बॉडी में काफ़ी ज़्यादा वीकनेस आनी शुरू हो जाती है, स्टमक एक होता है। ये हम ह्यूमन डिजीज़ के अंदर पढ़ेंगे टैप वॉर्म के बारे में, ठीक है, ओके। नेक्स्ट जो है that is a holozoic nutrition. Holozoic word को आप यहाँ पे समझो, होलो वर्ड का मतलब होता है खाली, ठीक है, एक खाली पाइप। देखो, is the nutrition in which organisms take food directly and then digest and absorb, for example amoeba, paramecium, birds, fishes and humans. देखो हमारी बॉडी के अंदर क्या है, एलिमेंट्री कैनाल है जो हमारे माउथ से स्टार्ट हो रही है और हमारे बिल्कुल बॉडी के लास्ट तक खत्म हो रही है, जो हमने पढ़ा था ह्यूमन डाइजेशन सिस्टम। क्या है, बिल्कुल ऐसा है, यहाँ से स्टार्ट होती है हमारे माउथ से, ये हमारी ईसोफेगस, और फिर क्या होता है हमारा स्टमक, और फिर ये ड्यूडिनम में कन्वर्ट होती है, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन से वो किस में कन्वर्ट हो जाती है आगे चल के लार्ज इंटेस्टाइन में, लार्ज इंटेस्टाइन आगे चल के रेक्टम में, और रेक्टम से एनस के अंदर। तो ये एक टाइप भी क्या है, कैनाल ही तो है, ठीक है, कैनाल या कह लो या फिर कह लो कि फूड पाइप है, ठीक है, फूड पाइप है ये एक तरीके की पाइप है ना इस तरीके से, ठीक है। तो इसमें क्या है, एक तरफ से हम फूड डाल रहे हैं, दूसरी तरफ फूड का एब्जॉर्प्शन होने के बाद, अच्छे से उसका Nutrition एब्जॉर्ब होने के बाद सॉलिड मटेरियल को बाहर निकाल दिया जाता है बॉडी के अंदर से, ठीक है। तो होलोजोइक का मतलब क्या है यहाँ पे समझो आप स्टूडेंट्स, यहाँ पे वर्ड को समझ में आ गया, समझ लो टॉपिक क्लियर हो गया। होलोजोइक समझो is the nutrition in which organisms take food directly, directly हम फूड को कंज्यूम करते हैं अपने अंदर, ठीक है, डाइजेस्ट, उसके बाद डाइजेशन होती है हमारी बॉडी के अंदर फूड की, फिर क्या होता है एब्जॉर्प्शन होती है। एग्जाम्पल अमीबा, अमीबा क्या चीज है यहाँ पे समझो, अमीबा एक टाइप के इस तरीके का ऑर्गेनिजम्स होता है, वेट फॉर सेकेंड, ऐसा होता है, ठीक है। क्या होता है, जैसे कोई फूड पार्टिकल आता है, ये क्या करता है, अपने स्यूडोपोड को यूज करके, स्यूडोपोड मतलब नकली पाँव को यूज करके इस फूड को अंदर ले लेता है। उसके बाद इस फूड के अंदर से जो भी Nutrition है उसको वो एब्जॉर्ब कर लेता है और इस फूड का जो अनडाइजेस्टेड पार्ट है उसको वो बाहर निकाल देता है, ठीक है। Paramecium, birds, fishes, human bird, ठीक है। ये कैसे हम Nutrition एब्जॉर्ब करते हैं, by using holozoic nutrition. Clear है स्टूडेंट्स, क्लियर है बिल्कुल, आई होप आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। ठीक, आगे समझते हैं हम। तो अब करते हैं हम एमसीक्यू स्टूडेंट्स। ओके, तो फर्स्ट एमसीक्यू अटेम्प्ट कीजिए स्टूडेंट्स, पॉज कीजिए वीडियो को और क्वेश्चन का आंसर दीजिए।
जी आंसर कीजिए। तो पहला क्वेश्चन देखिए, the autotrophic form of nutrition is necessary. Autotrophic mode है अगर Nutrition का तो उसके लिए क्या क्या नेसेसरी है? ये एसएससी एमटीएस के अंदर क्वेश्चन आया था 2019 के अंदर। प्लीज अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन कीजिए, क्या आएगा इसका आंसर? क्या क्या जरूरत है अगर आपको ऑटोट्रॉफिक करना है? क्लोरोफिल एंड ऑक्सीजन नहीं, ये तो सिर्फ नहीं चाहिए, मीथेन भी नहीं चाहिए, मीथेन से तो अकेले से काम नहीं चलेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड वाटर नहीं। नेक्स्ट देखो, carbon dioxide, water, chlorophyll and sunlight, चारों चीजों का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर सनलाइट नहीं होगी तो फोटोसिंथेसिस नहीं होगी, अगर क्लोरोफिल नहीं होगा तो भी फोटोसिंथेसिस नहीं होगी, वाटर नहीं होगा तो भी नहीं होगी, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होगी तो भी न्यूट्रि क्या नहीं होगा हमारा, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस नहीं होगा। So that's why option D is the correct option. हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए। In which of the following types of organisms autotrophic nutrition is found? कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसके अंदर ऑटोट्रॉफिक Nutrition फाउंड मिलता है हमें? तो कौन सा है स्टूडेंट्स बताइए? फंजाई, वायरस, प्रोटोजोआ, इन तीनों में से तो कोई भी नहीं है। तो बचा बैक्टीरिया, जैसे कि साइनोबैक्टीरिया जो है वो अपना फूड जो है वो खुद से बना सकते हैं। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो कुछ टाइप के बैक्टीरिया होते हैं स्टूडेंट्स जो अपना फूड क्या कर सकते हैं, खुद बना सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, ओके क्लियर है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हम दो ही क्वेश्चन आज अटेम्प्ट करेंगे क्योंकि हमने टॉपिक समझे, इससे रिलेटेड जो एमसीक्यूज हैं वो हम करेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ठीक है स्टूडेंट्स, तब तक के लिए all the best students, thank you, thank you so much.